ना सदा सिन्नो सदा सित्त दा नीम ना सित्र जो नो व्यो मा परोयत किमा वरेवह कुह कस्य शरमनम भा किमा सित गहनम गवेरं स्रिष्टी से पहले सत नहीं था असत भी नहीं अंतरिक्ष भी नहीं आकाश भी नहीं था चिपा था क्या कहां किसने धका था उस पल तो अगम अतल चल भी कहा था जpowराइब और उस समय इस रफे दो तो बढ़ो करी कहा थैसम civर्स कव स्विष्टी का कौन है करता करता है वाह करता उन्चे आकाश में रहता सदा अध्यक्ष बना रहता वही सच मुझ में जानता या नहीं भी जानता है किसी को नहीं पता नहीं पता नहीं है पता नहीं है पता शुरू में सरसेयत की नीती कामयाब साबित हुए और मुस्लिम मध्यवर्ग राष्ट आंदोलन से खासा परे रहा मगर बीस्वी सदी की शुरुआत में इस मध्यवर्ग की नई पीड़ी राष्ट्रियता और कामी आंदोलन की ओर खिंचने लगी इस धारे को काटने के लिए अंग्रेज सरकार की सरपरस्ती में 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई लीग के दो मकस्द थे अंग्रेजी सरकार से वफादारी और मुस्लिम हकों की सुरक्षा मगर कुछी सालों में लीग को भी कांग्रेज की देखा देखी स्वराज की मांग करनी पड़ी मुसल्मानों की एक बड़ी तादाद में आजादी के लड़ाई में हिस्सा लिया लेकिन हिंदुस्तान के राष्टे आंदोलन पर हिंदू हावी थे और उस पर उनका रंग चाया हुआ था इसलिए मुस्लिम जहन में एक कश्मकश पैदा हुई बहुतों ने इस कौमियत को कबूल करके ये कोशिश की कि इसे बहुरंगी बनाए कुछ लोग इस आंदोलन से हमदर्दी रखते हुए भी डावा डोल रहे और बाकियों ने अलगाव का रास्ता अख्तियार कर लिया सर स्यद की राष्टिय आंदोलन से परे रहने की नीती भले ही देर तक सफलना रही हो लेकिन उनके साथ ही नवाब महसिन अलमुल्क ने अंग्रेज सरकार को मुसल्मानों के लिए अलहदा चुनाव क्षेतर का खास हक देने पर राजी किया इस एक अलग हक ने आगे चलकर भारत में अलगाव वाद को काफी बढ़ावा दिया इन अलग चुनाव क्षेतरों की बिना पर 1916 में कांग्रेज को मुसलिम लीग से समझोता करना पड़ा फिर खिलाफत आंदोलन के कारण लीग की अहमियत कम हो गई और खिलाफत पार्टी और जमियत अलगाव और एहरार ने डट कर 1921 के आंदोलन में कांग्रेज का साथ दिया अपने हितों की सुरक्षा के लिए अंग्रेजों ने 1927 में साइमन कमिशन हिंदुस्तान भेजा जिसकी जबरदस मुखालफत हुई ये साइमन कमिशन लाड अविन की चाल है जो इसने हमें फूट डालने और अंग्रेजी हुकमत की मुखालफत को कमजोर बनाने के लिए चली है लेकिन खुदा का शुक्र है कि सारे हिंदुस्तान में इस कमिशन के खिलाफ सक्त एधिजाच किया रहा है जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं बंबे में जबरदस्त हर्ताल की जा चुकी है लाहूर में भी काफी मुझाहरे हुए हैं जिनके नतीजे में हमारे बज़र लीडर लाला लच्पतराईजी सख्ख्ख्ख्मी हो गए है मदराज, दिल्ली, कलकता में, पुलिस, मुझभेड में काफी लोग या तो मारे जा चुके हैं या जख्मी हो चुके है अब ये कमिशन हमारे शहर लखनों में आ रहा है और मैं ये हर्गिस नहीं चाहूंगा कि हमारे नوجوان, खास तोर पर तलबा और सियासी कारकुन ऐसे मुझाहरों में हिस्सा लें जिन से लोगों की जान जा सके इसलिए मैं आप से दर्खास करता हूँ के कमिशन के खिलाफ मुझाहरे पुर अमन हो और लोग अपने जजबात पर काबू रखें अब मेरी दर्खास है कि एक कमिटी बनाई जाए इस बॉयकॉट कमिटी के कन्वेनर के लिए मैं राजय साहब का नाम पेश करता हूँ अब मैं कमिटी के लिए कुछ और लोगों के नाम पेश करता हूँ सबसे पहले इस शहर के मशूर जागिरदार हामिद अली साहब चौधरी साहब लाला मक्खल लाल जी पंडिर जी गनेश विध्यारती साहब डॉक्टर अहसान और माजिद अली साहब रजा साहब मेरी नाचीज राए ये है कि एक ही घर से तीन आदमी लेने के वजाए अगर आप किसी दूसरे को ले लीजे देखिए आप माजिद साहब डॉक्टर अहसान एक घर के जरूर है लेकिन यहां पर हर एक को उनकी खिदमात के वजास लिया गया है मेरी एक तजवीज है राजा साहब जी जिसके जरीए हम दूर रहकर भी अपने जज़बात का इज़ार कर सकते हैं मगर हम तो करीब जाकर उने काले ज़ंडे दिखाना चाहते हैं वो तो दिखाईए विद्यार्थी जी मगर जो मैं कह रहा हूँ वो भी कीजिए तो दोरा असर होगा फरमाईए के तजवीज है कमीशन को तालुकेदारों की तरफ से पार्टी दी जा रही है इसका बंदोबस्त कैसरबाग में किया गया है वहीं बाबू वासुद्यो लाल जी का मकान है जिसके दो मनजले पर से कैसरबाग की बारादरी दिखाई देती है मेरी तजवीज है कि हम लोग दो मनजले पर खड़े होकर पतंगे और गुबारे उड़ाएं और उन्हें बारादरी पर गिरा दे अहसान मिया यह वक्त मजाक का नहीं है माजिद भाई मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ मैं सिल्जी भी से कह रहा हूँ माजिद साहब हाड मांस के आदमियों से नहीं डरे वो कागस के कंकवों से कैसे डर जाएंगे मकसद धराना नहीं है लाला जी मकसद अपनी बात तोचाना है Simon, go back! Go back! मुस्लिम लीग और कॉंगरस में नए समिर्धान के बारे में बातचीत हुई और मोतिलाल नहरू की सदारत में एक रिपोर्ट तयार की गई इस रिपोर्ट के कुछ मुद्दों को लेकर मुस्लिम लीग, हिंदू महासभा और कॉंगरस में सक्त अक्तिलाफ हुए और आखिर लीग की कई शर्ते रद कर दी गए इसके बाद लीग ने फिर जोर पकड़ा और 1931 के अंदोलन में मुसल्मानों को भाग ना लेने पर उक्साया तब तक खिलाफत पार्टी बिखर चुकी थी मगर जमियत उलुलेमा और एहरार पार्टियों ने राष्टी अंदोलन का साथ नहीं छोड़ा मैंने आपकी इलाहबा जाने की सबतायारी कर ली है शुक्रिया वेगम अले तुलन माजिद मैं सो गए क्या जाग रहा हूं भाजन आईए अंदर आईए आईए भाजन आदाव सलामत रहिए आईए बैठिए क्या बात है बहुत देर लगा दी आपने आमिया देर हो गई थोड़ी मीटिंग थी अपने चौजी साब के मकान पर सब खेरे तो है ना कांधी ची की रफ़तार कर लिए गए वो तो होना ही था जिस दिन नमक का कानून तोड़ने का ऐलान हुआ था उसी दिन में समझ गया था बाईजान क्या हकूमत खामुश नहीं रहेगी माजिद में सिर्फ यहीं नहीं खबर मिली है कि दूसरे लोग भी पकड़े जाएंगे पनित्मोतिलाल, जवाहिलाल, मालवियाजी, वल्लब भाई इन लोगों की गिरफतारी के वारन पिजारी कर दिये गए बाईजान यह तहरीक ज़्यादे देर नहीं चल सकती अब आम को लेकर कब तक अंग्रेशों के खिलाप लड़ेंगे एक बार लेडर पकड़े गए बस सब लोग चुपचा बैठ जाएंगे हाँ इसलिए डॉक्टर अंसारी का कहना है के जो जो गिरफतार होता जाए अपने जानशीन का एलान करता जाए कॉंग्रेश को बगार लीडर के एक मिनत भी नहीं रहना चाहिए और फिर माजिन मिया आखिर कहां तक पकड़ेंगी यह लोग जेलो में इतनी जगे कहां है हाँ वो हमने आपका और एसान मिया का नाम दे दिया है के जब भी जरूरत हो हम लोग हाजिर है मगर भाजजान मैं तो इलाबात जा रहा हूँ क्यों वहां मुसलिम ली का सेशन होने वाला है मैं उसकी इंतिजामिया कमीटी का सेकेर्टरी मी वह आप भी कमाल करते हैं माजजित मिया अपनी सरदर्मियों के एक तरफ करने तो ज़्यादा बेतर होगा आप खिलाफती कमेटी में भी हैं कांग्रेस में भी हैं मुसलिम लीग में भी हैं अरे भाई जान आप भी तो इन तीनों में हैं बिल्कुल बजा फर्मा रहे हैं आप लेकिन बुन्यादी तोर पर हम एक खिलाफती हैं बस बाकिस सब बातें बात में खिलाफत और कांग्रेस में कोई फरक नहीं वो तो एक ही सिक्के के दो रुक हैं मतलब लीग अब अलग है क्या नहीं नहीं मेरे कहने का मतलब है कि ये तमाम पार्टियां तो बहाई नाम अलग अलग हैं असल मक्सुद तो सबका यह की है है नहीं सलीम भाई अरे शाही आउ जी अमने पूछ रही थी अबबा की कोई खबर आई इलाबाद से कब तक वापसी होगी उनकी तो कोई खबर नहीं लेकिन इस अखबार में बहुत दिल्चस्प खबर आई अब बाद के बारे में नहीं अल्लामा इखबाल के बारे में वो इलाबाद में लीग के जलसी की सदारत कर रहे थे उन्होंने एक मुस्लिम रियासत का मतालबा किया है फर्माते हैं मैं पंजाब, सिंद, बलूचिस्तान और सूबह सरद को एक रियासत की शकल में देखना चाहता हूं जो खुद मुखतार हो चाहे वो बरतानवी सल्तनत के हुदूत के अंदर हो या बाहर शिमाल मगरीबी मुसल्मानों की मनजिल एक आजाद, मुत्तहदा रियासत का कयाम ही नजर आती है शायर है ना, शायरों का काम ही खयाल की दुनिया बसाना है शुकर करो शाहिन, किसी ने उनकी बात को संजीत की से नहीं लिया अगर कोई resolution पास हो जाता, तो समझ लो की फितना ख़ड़ा हो जाता कैसा फितना? हिंदू कहते जहां उनकी अक्सरियत है, वहां उनकी रियासत मिलनी चाहिए हिंदू मुसल्माने में खूब जूतम पैजार हो जाती और फाइदा होता अंग्रेज का लगता है आप अलीगर में रहकर काफी समझदार हो गए है या फिर ये अबबा और चेचामिया के साथ रहने का नतीजा है तारीफ का शुक्रिया महतरमा लेकिन मेरी समझदारी में ना आपके अबबा का हाथ है ना मेरे अबबा का हाथ है माफ कीजिएगा वो तो खुद इंतिहाई confused है आयला कैसी बाते करते हैं सलीम भाई वो बुजग है इसलिए मूपर नहीं कहता लेकिन पीछी तो कह सकता हूँ हमारे अबबा अब तक खिलाफती बने हुए है जब खिलाफत खतम हुए तो जमाना गुजर गया भाई तो क्या हुआ खिलाफत कमिटी वतन की आजादी के लिए ही तो कोशिश कर रही है ना यही तो मुसीबत चाहिन आज़े लोग कहते हैं कि मुसल्माना कोई वतन नहीं होता क्योंकि वो एक अजीम मिल्थे इसलाम का एक मंबर है और बाकी आज़े कहते है कि इसलाम वतनवे छिलाफ है वतन पहले मिल्लत बाद में इस पर जम्यत अलुलेमा और अल्लामा इखबाल को लेकर कितनी बहस हुई है आपका क्या ख्याल है? क्या मज़ब की कोई अहमियत नहीं? मेरे ख्याल से मज़ब एक जाती मामला है शाहिन और मजभी अक्सरियतों की मांग ये होनी चाहिए कि उन्हें अपने मजभ और तौर तरीके कायम रखने के लिए एक महफूज माहूल मिले बस अपा तो कहते हैं कि आजादी के बाद मुसल्मानकों उनके बरावर के हक नहीं मिलेंगे अगर उसके लिए अपी से अइतजाज न करें यही तो अफसोस की बाते शाहिन मजभ की जगा ले लिए फिरका परस्ती न यानि कुछ लोगों और गुरुप ये कहता है कि वो मजभ पर मबनी है और उसकी माओं का मजभ से कोई वास्ता नहीं है उसकी मांगें सिर्फ वास्ता रखती हैं सरकारी ओधों से नौकरियों से और सियासी ताकत से तो आपका मतलब है कि अब बाद दोगले खयालों के है नहीं चैसाजान तो ऐसे नहीं है लेकिन वो भी जजबात में ये भूल रहे हैं कि लड़ाई गरीबी और जहालत खिलाब भी लड़नी है जो उनके महदूद दैरों में रहकर नहीं लड़ी जा सकती अरे आईये आईये मकला जी तेश्री प्रकी आज़ा मुबारखो ऐसान मिया मुबारखो शुक्रिया लाला जी अमा इतनी बड़ी कांग्रेस के इतने बड़े अख़वार के आप एडिटर चुने गए और इतनी छोटी सी महदूद अमा हमसे कहते बारा दरी में वो महदूद गर्म करते के पूरा शहर याद करता बाई एसान मिया से हमने भी यही कहा था मक्नलाल लेकिन इनका कहना यह है कि जो रतम महदूद पर खरच करनी है वो हम चंदे में दे दे अमा अटाईए सियासत अपनी जगा रीत रिवाज अपनी जगा लाला जी यह कांग्रेस का अख़वार है खादी पे छपेगा और बैल गाडियों में बटेगा मैं फिल तो नहीं होगी मगर जिस दिन अख़वार का पहला शुमारा बाजार में आएगा तो जलसा करने का इरादा है इंशाएला यह दमी है और यह क्या खयाल है आपका हूं गोल में इस कांफरेंस में मौलाना महमुद अली की जोरदार तक्रीर आपको महलू है ना मौलाना महमुद अली अब कॉंग्रिसी नहीं है फिर भी आपने अपने अख़बार में उनकी तक्रीर को इतनी अहमियत दी हामेद अली एसान कजब हो गया भाई क्या हुआ मौलाना महमुद अली का इंतिकाल हो गया नहीं अब दो दिन पहले क्या तक्रीर की थी फरमाया था मैं घुलाम हिंदुस्तान में वापस नहीं जाओंगा लगता है माउथ उनकी जबान से बोल रही थी मरने वाले मरते हैं लेकिन फना होते नहीं वो हकीकत में कभी हमसे जुदा होते नहीं भाईजान भाईजान ये रोने का वक्त नहीं है उठिये मौलाने के गम में आज शहर बंद होना चाहिए उठिये यह मौलाना मौम्मद अ़ली मौलाना मौममद अली भाईयो आज मौलाना मौमद अली की वधात के गम में सारे शहर में बंद रहेगा इसले दुकाने बंद कर लिजे शुक्रिया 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 मौलाना मौमद अली माइंदाबाद मौलाना मौमद अली माइंदाबाद रामलाल आप दुकान नहीं बन कर रहे हैं रामलाल जी मरूम मौमद अली साब के गम में हम सब को शरीक होना चाहिए अगर आपके नेता नहोते तो इतनी बीमारी के बावजूद तो लंदन क्यों गए होते अपने मुल्क के आजादी के लिए लड़ क्यों रहे होते अरे वो मुसल्मानों के नेता थे, मुसल्मान अपनी दुकाने बंद करें यह आप हिंदू मुसल्मान के क्या सवाल उठा रहे हैं हाँ हाँ रामलैल अपनी दुकान बंद करो, यह क्या पेकर का सवाल उठा रहे हैं आप अरे हिंदू मुसल्मान हैं? तो हिंदू मुसल्मान का सवाल भी उठेगा हा? चलिये भाईजान, चलो ग mosat ऐसे लोगंसे क्या मू लगना? वाजिद κया करू परफेसं? यह था यह हिंदू मुसल्मान का सवाल इससे पहले तो नहीं उठाता? यह उठान अच्छी नहीं है बाई, अल्लाइआ खियर करे वो मौलाणा मॉहमुद Anfang Halit जो एक जमाने में Ghandi ji का दाएना हाथ माने जाते थे अब इनके लीडर नहीं रहे, भूल गए उनकी सारी कुर्बानिया मौणा मॉहमुद AMDI! आई जुमंबन और रिवा यह और दीम जॉम्दे ल्ड़ कोला कि पी आप की बार फसल ठीकूहीजी शरकार आप उपने हिस्था कुछ कम कर ले धेखो जुमल, पिषली बार नहीं बुछक्य मत Hai तो हमने अपना हिस्था कम कर दिया उसे पिछली साल तुने का भाटा गई उसवक्त भी हमने अपना हिस्सथा कम कर दिया लेकिन इस साल ना तो सुखा पड़ गया है न बाड़ा गई तो फिर हम क्यों अपना इसा कम करें फसल को घुन लग गया सरकार तो हम क्या करें फसल को घुन लग गई या तुमारी बीटी की गौने में रुपया ज्यादा खर्चवा इसलिए बाड़े कर रहे हो चचमिया आप इसकी बात मान लीजे बना गाउं के बागी बटाईदारों तो ये भी इस साल लगान नहीं चुकाएगा क्यों क्यों नहीं चुकाएगा लगान बोल वो हमको बताय रहे कि गांधी जी ने मना किया है गांधी जी कह रहें से तुमारा क्या वास्ता ये सब सियासी बाते हैं, तुम्हारे से कोई तालक नहीं सरकार, क्या अपने हग के लिए भी हम लोग नहीं लड़ सकते देखो जुमन, तुम चुप चाप अगले जुमे तक हमारा हिसा यहां पहुचा दो नहीं तो मैं भाई जैन से तुम्हारी शिकायट करूँगा कि हर गोशय गंदम को जला दो सलिम यह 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 जवहार लाल और उसके सोशलिस्ट साथियों ने इन गरीब मजदूरों का दिमाग खराब कर दिया है कह रहे हैं कि आप जागरदारी खत्म कर दो तो गरीब किसान और मजदूर का भला हो जाए तो क्या उड़ा है इसमिजय जान सलिमिया तो आप यह कहना चाहते हैं कि हकूमत इन जुम्हार मिया जैसे मजदूरों के हाथ में दी जाए इक्बाल साब का कौला भूल गए जमाने कार अगर मजदूर के हात में हो फिर क्या तरीका ये कौकन में भी वही हीले हैं परवेजी सलिमिया यह गरीब किसानों की आड़ लेकर जवार लाल भी अब हिंदू महसभा की हामे हामिला रहे हैं लेकिन जागिरदारी खत्म करने की मांग से हिंदू महासभा क्या तालोग से चामिया, वो तो खुद पैसे वाली पार्टी है जागिरदारी खत्म करने की मांग इसलिए की जा रही है, क्योंकि ज्यादातर काश्टकार हिंदू है, और जमीनदार मुसल्मान है सारे इंदुस्तान में ऐसा नहीं है, मसल्द बंगाल, और मलबार में तो मुसल्मान काशकारों ने 1921 में हिंदू जागेदरों खिलाब जहाद किया था इसलिए, इसलिए सलीम या, जागेदरी खत्म करने की मांग, यूपी में की जा रही है बंगाल और मलबार में यहीं लोग इस बात की मुखालफत कर रहे है सलीम या, ये सब मनसूबे मुसल्मानों के खलाफ है, खासकर यूपी के मुसल्मानों के खलाफ क्यूंकि यूपी का मुसल्मान बाके मुसल्मानों की नुमाइंदगी कर रहा है पहले हमारी हुकूमत चली गई अब अगर जागिरदार भी खत्म हो जाएगी तो हम कहां के रह जाएंगे मुझे तो इस मुलक में इसलाम खत्रे में नज़र आ रहा है रगू में आप वो लहू बाकी नहीं है वो दिल वो आरजू बाकी नहीं है नमाज औरोजा, कुर्वानी और हज, यह सब बाकी है मगर तू बाकी नहीं है तेज़ जान आप जो कह रहे हैं आपको खुद को भी उस पर यकीन नहीं सलीमिया बेगमाद आए तशिर्फ हो कि यहाँ दिवान खाने में क्यों चलिया है हमें बलवालिया होता है वो अंदर बाकी लोग है ना बाकी लोग तो क्या कोई ऐसी बात करनी है जो बाकी लोगों से छुपानी है है भी और नहीं भी है बही देखे ये अंग्रेजों की पॉलिसी मत अपना ही साफ साफ के ये बाद क्या है आपने पने बेटे के बारे में क्या सोचा है सलीमिया के बारे में उनके बारे में क्या सोचना है माशाआलला जवान है खुबरू है पढ़े लिखे है अपने बारे में खुछ सो सकते हैं शाहीन कह रही थी कि सलीम शायरी करने लगा है कभी कभी आप बड़ी बचकाना बातें करने लगती हैं वेगम अरे भाई इसमें बुराई क्या है और फिर उर्तु जबान है ही ऐसी कि ज़रा सी कोशिश से उसमें वजन और मुशीखी पैदा हो जाते हैं आप कभी मुझ जाहिल की बात समझने की कोशिश करें तो क्या बुराई है सलीम की शायरी मैंने देखी है वो आपके हमारे जमानी की शायरी नहीं है वो बहुत इन्खलाबी शायरी है और जो किताबी वो आजकल पढ़ रहा है ना वो रूस के इन्खलाब के बारे में है तो साहबजादे अलीगर के कमिनिस्टों से मुतासिर मालूम पढ़ते हैं खुदाना खास्पा किसी को मालूम पढ़ गया तो बात पहल सकती है सलीम किसी मुसीबत में भी पढ़ सकता है नहीं पर आप घबलाएं नहीं हम आजी शामकून से बातें करेंगे नहीं बात करने से कुछ नहीं होगा आप उसकी शादी करते हैं दुलहन ऐसी हो जो उसका दिल दूसरी तरफ लगा सके ठीक है हम आजी नजमा के बारे में अहिसान से बात ने करते है नजमा उसे नहीं रोक सकेगी वो तो बात कमजोर लड़की है तो फिर कोई और है आपकी नजर में शाहीन कैसी रहेगी पढ़ी लिखी है समझदार है हमारा अपना खून है भाई बेगम आप तो कभी-कभी बहुत अकलमंदी की बाते करने लगती है बहुत बेटर खयाल है आपका घर की बात है और अपने माजीद में अभी खुश हो जाएंगे हुजूर क्या बात है नसीबन हुजूर चोधरी साब आए है अच्छ अच्छ आप अंदर तश्रीफ लेजाएं बेज दो ने आए यह आए चोधरी साब तश्रीफ रखें ने ने भाई आमिद आप शेरवानी पहने और हमारे साथ चलें क्यों चोधरी साब खैडियत तो है भाई अब क्या बताएं शहीद भगत सिंग के सोग में बाजार बंद करवाया जा रहा था लेकिन कुछ मुसल्मानों ने तो दुकाने बंद करने से इंकार कर दिया है क्या बेकुफी की बात है मीटिंग में तो ते हुआ था कि आम हरताल रहेगी भई उनका ये कहना है कि दो महीने पहले हिंदूओं ने जो मौलाना मुहमद अली की वफात पर वो हरताल नहीं की थी अब ये उसकी जवावी कारवाई है माजिद मिया और ऐसान मिया कहा है ऐसान मिया तो मीटिंग अब बंदोबस कर रहे हैं और माजिद कहीं रूट कर चले गए है रूट कर? किस से? वही हम से जगणा हो गया था उनका ये कहना है कि मुसलमानों का स्टैंड बिलकुल दुरूस्त है अब इसी बात से कशीद की और खैल गई है पागल है माजिद भी जदबात में बेखक्र जाने क्या क्या किया जाते है आफरिकार न करहें बाजार हम बंद कराइंगे तशीर रखें हम अभी आजर हो साथियो मेरे अजीज दोस्तो अजीम इंकलावी सरदार भगत सिंग को महज इसलिए सूली पर चड़ा दिया अंग्रेजों की जालिम सरकार ने कि वो अपना बुन्यादी हक चाहते थे इस मुल्क की आजादी मांग रहे थे सरदार भगत सिंग की शहादत किसी हिंदू, मुसल्मान या सिक की मौत नहीं बलकि मादर वतन के एक इनकलावी बहादूर बेटे की मौत है हमारे साथी की मौत है, हमारे भाई की मौत है अगर आज के दिन, आज के दिन भी हम खामोश रहे, हमने अपने गमों गुसे का इजहार नहीं किया, तो दुन्या क्या कहेगी अंग्रेज क्या समझेंगे यही ना कि हमारा इत्यात खत्म हो चुका है हमें भाईचारा नहीं ना मेरे साथियो मेरे दोस्तो हाज आप अपनी दुकाने अपना कारोबार अपने दफ्तर सब कुछ बंद करके यह साबित कर दीजे कि हम एक हैं हम एक हैं अपने तमाम हिंदू और मुसल्मान दोस्तों से मेरी गुजारिश दस्त बस्ता दर्खास थे कि आज की हलताल में शामिल होकर हिंदू मुसलिम दोस्ती का एक बहतरी नमूना पेश करें आप लो जब मौलाना मुहमद अली साहब का इंतकाल हुआ था तब ये दोस्ती कहा थी तब भी ये दोस्ती काइम थी मेरे भाई मगर बाजार तो बंदी हुआ था पूछ लीजे रमलाल से इसने उस वक्त दुकान खोली थी इसलिए आज हम भी दुकान बंद नहीं करेंगे अगर तुद्कान बंद नहीं करेंगा तो में तेरा सर्प फूर दूगा आजी थी तब दुके लोगा आजी दुकान रोगा आयाओ घ्लाओ चावड़ चावड़ नाउस्ते काव्टर सहाब आदाब लालाजी, बैठिये, बैठिये अदाब पंदी जी, बैठिये जाए, क्या साथ? ठीक हूँ लालाजी मैं तो आज ही लौटा हूँ पता चला मसीह आप बिमार हैं तो देखने चला है अब कैसा है जख्म जख्म तो भर जाएगा पंडित जी मगर ये फसाद का जख्म हमेशा दिल पर रहेगा बिचारा गनेश विद्यारती जैसा शरीफ आदमी मारा गया बड़ा दोस्त आदमी था आज तक हमारे शहर में कभी फसाद नहीं हुआ था यहां भी हो गया बापु जी का बयान पढ़ा आप लोगों ने बड़ा दुख हुआ उन्हें जवारलाल जी तो दोरा करने आ रहे हैं सुना है जवारलाल बोल्शेविक हो गये रूस जैसा संघर्ष यहां भी लाना चाहते हैं वो बोल्शेविक नहीं है वो यहां डेमोक्रेसी निजाम चाहते हैं यह तो नहीं होगा क्यों? क्यों नहीं होगा? इसलिए कि यहां के मुसल्मान उनका साथ नहीं देंगे यह आप कैसे कह सकते हैं? क्या मैं मुसल्मान नहीं हूँ? आप अलग किसम के मुसल्मान है मगर आम मुसल्मान ये नहीं समझते कि अगर उन्हें हिंदुस्तान में रहना है तो वो अलग नहीं रह सकते अगर रहना है का क्या मतलब? हम यहां रहते हैं यह हमारा वतन है और हम यहीं रहेंगे यह आप कह रहे हैं सान्मिया जरा अपने बहनों ही माजिद अली से पूछ कर देखे कि वो क्या कहते हैं कल चौक में सबसे पहले उन्हों नहीं कहा था कि मुसल्मान वो नहीं करेंगे जो हिंदू चाहेंगे माजिद भाई नहीं यह कहा था जी हाँ माजिद साहब नहीं यह कहा था आदा भाईजान आदा अब आपकी तबियत कैसी है भाविजान बता रही थी कि आपने कल से कुछ खाया नहीं आप कुछ नाराज मानु हो रहे आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं माजिद निया कि हम क्यों और किस से नाराज है भाईजान भाईजान मुझ में आप जितनी कुवत बरदाश्ट नहीं है मैं एक हद तक जब्त कर सकता हूं उसके आगे नहीं और मेरे जैसे हजारों हैं जो इस तरह के मुसलसल बेज़ती बरदाश्ट नहीं कर सकते आखिर किस ने किया आपकी बेज़ती हिंदू नहीं वो हमें नीचे दिखाने का एक भी मौका नहीं छोड़ते अब आप कली की बात लीजे मौलाणा मौमद अली के वफात्पनों उनने दुकाने बंद करने से इंकार कर दिया हम खून का गूप पीते रह गए मगर जब हमने वही हरकत की तो उनने इतना बड़ा फसाद खाड़ा कर दिया ताकि सारे दुनिया मुसलमानों पर थूतू करे नाम दरे सारे मुसलमान बदनाम हो जाए बचकाना बात है दुनिया अंधी नहीं है और महस हिंदूओं के कह देने बर से मुसलमान बदनाम नहीं हो सकते मुसलमान बदनाम हो रहे हैं अपनी हरकतों से अपने जजबाती फैसलों की वज़े से अरे अगर सेहकुनों शेहरों में से Metro में से एक शेर के हजारों दुकनदारों मेंसे दो एकने ालताल में गसण नहीं लिया तो इसका इल्जाम सारे सारी Hindu विराधरी पर कैशे दर आजा सकता है कि कच्चा या पक्का देखने के लिए एक चावल का दाना देखा जाता है भाई जान कोई भी शक्स पूरी हांडी उलटकर नहीं देख सकता तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि यहां के सारे हिंदू अचानक मुसल्मानों की दुश्मन हो गए उनसे नफरत करने लगे सारे हिंदू में ही मगर हिंदू की अक्सरित आप मुसल्मानों के साथ एक जैसा सलोक नहीं कर रहे हैं किस मुल्क दुश्मन ने कहा कि हिंदू मुसल्मानों में बराबरी नहीं रह गई हमसे बिलाईए उसे हम बताते हैं हम बताते हैं कि यहां के हिंदू मुसल्मानों में अब भी इत्यात काइम है क्योंकि हमारी लडाई हम वतनों से नहीं हैं बलके उनसे हैं जो जबरदस्ती हैं हमारे मुल्क पर कब्जा किये बैटे हैं भाई जाल आप पुराने खलाफती हैं और खलाफत और कॉंग्रस का रिष्टा भी पुराना है मगर अब हाला बदल रहे हैं इस वक्त मुसल्मान के साने सिर्फ मुल्क की आजादी का सवाल नहीं है उसे ये भी सोचना है कि उसकी हैस्चित इस मुल्क में दूसरे दर्जे की सब्सक्राइब करें दूसरे नहीं है उनके और हमारे वीच में कोई बीचीज मुस्तरक नहीं है उनकी जबान अलग तहजीब अलग रहे हैं सेल अलग रसो रिवाज अलग क्या आप बेखूफ हों जैसी बातें कर रहे हो हिंदोस्तान के मुसल्मानों के रस्म निवाज उनका पहनावा उनका रख रखाओ सब इसी सर्जमीन की देन है नहीं से बाहर लेक कर आये थे और नहीं से उधार मगाया गया है यह सब कुछ और यह उर्दु जबान जिसका बड़ी खूश्चूरती के साथ अब इस्तेमाल कर रहे हैं यह इसी धर्दी की देन हैं और आप से ज़्यादा उसका इस्तेमाल हिंदो कर रहे हैं यहां की हवा और इसे बाटा नहीं जा सकता है आई जान आप कुछ नहीं समझ सकते हैं माजीद मिया आप जो कुछ हमें समझाना चाह रहे हैं है वो हम समझना भी नहीं चाहते हैं 1932 में अंग्रेज सरकार की ओर से सामपरदाइक अवार्ड का ऐलान हुआ जिसमें ये तैह हुआ कि चुनाओक शेत्रों की संख्या बढ़ाई जाएगी और प्रांतों में सरकार भी कायम होगी जिसमें हिंदुस्तानियों की काफी दखल होगी मगर पूरे मुल्क के लिए केंद्रिय सरकार बनाने पर अंग्रेज राजी नहीं थे हर संप्रदाइ के लिए अलग-अलग चुनाओक शेत्र मुकरर हुए और इस कानून के तहत 1936-37 में चुनाओते हुए राजा साहब अगर ये खबर सच है तो बड़ी परेशानी की बात है मैं अभी अभी पन साहब से मिलकर आ रहा हूँ रफीय हमेत कुद्वाई में हुझूद है वो तो नहीं बहुत परेशान है अजी लेक्शन सर पर है उसका तो नक्षा ही बदल जाएगा अजी तर्शिप साहदेट तो है अजी बेवक्त तक्लीफ इसलिए दी कि एक बहुती अहम खबर आई है वाजा साहब आप ही बताईए हमी साहब अंग्रेश फिर एक चार्ज चल गया है गवर्नर सर मैलकेम हेली ने यूपी के तमाम जमीनदारों को इस बात पर राजी कर लिया है कि वो अपनी पार्टी बनाए पार्टी का नाम भी रखा गया है नैशनल अग्रिकुल्चरिस पार्टी अब ये नई पार्टी कॉंग्रेस के मुकाबले में एलेक्शन लड़ेगी और इसके पास जमीनदारी की ताकत के साथ साथ सरकारी हमायद भी होगी तो क्या मुसलिम जमीनदार भी इस पार्टी में शामील है राजया साथ मुसल्मानों के लिए जो सीटे रखी गई है अब उन पर मुसल्मान जमीनदार इंतखाब लड़ेंगे अग्रिकुल्चरिस पार्टी अपना कोई नमायंदा नहीं खड़ा कर रही है जायर है कि मुसल्मान जमीनदार बिला मुकाबला ही जी जाएंगे लेकिन ये वो जमीनदार होंगे जिनें मुसल्म लीक की मायद हासिल होगे मुसल्म लीक? राजया साथ मुसल्म लीक तो बस बराय नाम है आजील लीक को दुबारा जिनदा किया जा रहा है मुहमद अली जिना लंडन से वापस आकर मुसलिम लिडरों से मुलाकाश शुरू कर चुके है सवाल ये पैदा होता है हामिद भाई कि इस सूरते हाल में उन मुसल्मानों का क्या होगा जो ना तो जमीदार है और ना ही लीक के साथ में है इस बात का फैसला तो तब ही हो सकता है जब ये मालूम हो जाए के मुहमद अली जिना के दिल में क्या है दिलने में भी सर्धी तो बहुत होगी है लेकिन सियासी गर्मा गर्मी में मैसूस नहीं हुई जिस दर नहां पहुंचा उसी शाम काईदाजम ने मुझे बुला लिया वहां पहुंचा तो अच्छा खासा जलसा था सभी लोग मौजूद थे मुंचिक के तायतुला मुलाना हुसाइन हमद और शौकत अली थे वहां मगर ये लोग तो लीग में नहीं है हाँ ये लोग लीग में नहीं हैं ये लोग मुस्लिम यूनिटी बोर्ड के मेंबर हैं काईदाजम ने उन्हें बातचित करने के लिए बुलाया था काईदाजम हंदुस्तान के सारे मुसलमानों को एक जंडे तले देखना चाहते है पैसला क्या हुआ काईदाजम ने कहा कि उन्हें लीग की लीडर्शिप पसंद नहीं है जो इस वक्त जमीनदारों और सरकार से खिताब हासल करने मालों के हाथों में उनका कहना था कि ये लोग सरिफ अपना फाइदा देखते हैं इनके लिए मजभा और कौम की कोई अहमियत नहीं है काईदाजम ने साफ का, देखो भई, हमारी पार्टी को अक्सरे तभी मिल सकती है जब जितनी भी मुसलिम सीते हैं, उन पर जो भी मुसलिमान लेकर लड़ेगा वो लीग का हो मुसलिम यूनिटी बोर्ट के मेंबरों ने काईदाजम की बात मान ली? नहीं, मौनाना हुसायन अमद और मौनाना शौकत अली ने एतराज किया उनका कहना था कि भई हम तो अंग्रेजों से मुकमल आजादी की मांग कर रहे हैं और इसलिए अपनी मूम चला रहे हैं लीग मुकमल आजादी की खाइल ही नहीं है, इसलिए कोई समझाता है नहीं हो सकता है। इस बात पर गाइद अजम ने कहा, कि भई पारलिमानी बोर्ड में हम आप लोगों को अकसरत देंगे। आप जो भी फैसला करेंगे वो हमें मन्सूर होगा। बस इस नतीजे पर पहुँचकर मुटिंग खत्म हो गई। अल्ला करें एलेक्शन का नतीजे अच्छा निकले। इंशाला। कॉंग्रेस इस बात को मानती है, कि हिंदू और मुसल्मानों के बीच बहुत सारे इक्तिलाफात हैं। मगर ये इक्तिलाफात क्या हैं। सिर्फ बात को समझने के ढंग में फर्क है। अगर मुसल्मान चाहता है कि उसके जायज मतालबात पूरे किये जाएं। तो वो क्या गलत चाहता है। अगर वो चाहता है कि उसे रियाती दे जाएं। तो ये उसका सामाजी हक है मगर ये अखिलाफ, ये फर्क, मजभब की वज़ा से नहीं ये तो एक शहरी का दूसरे शहरी से अखिलाफ है जो लोग मजभब का लवस सियासत में इस्तेमाल करते हैं उसका नाजाइस फाइदा उठाते हैं वो किसी भी मज़ब के मानने वालों के दोस्त नहीं उनके दुश्मन है वो फिर्खापरस्थ हैं जो एक छोटे से फिर्खे के फायदे के लिए मज़ब की आल ले रहे हैं आज हम अच्छी तरह जानते हैं कि कॉंग्रस की पॉलिसी क्या है कॉंग्रेस की पॉलिसी वही है जो उसके आता अंग्रेज की पॉलिसी है यानि मुसल्मानों को आपस में लड़वाओं और उन्हें कमजोर करो खुदा के वास्ते आप उनके फरे में ना आएं क्योंकि ये बहुत ही मुश्किल वक्त है काइब एज़ुदे सही फरमाया है अगर मुसल्मान में इतिषाद नहीं होता तो किसी भी कीमत पर उनकी तभाई नहीं रुख सकती अगर आपको लगता है कि हम गलती पर है अगर आप लोग हमसे इत्थाक नहीं है तो आप लोग हमारे साथ आइए हमारी गलती को ठीक कीजिए, क्योंकि गर का आयब, घर वाले ही ठीक कर सकते हैं, कोई गैर नहीं इस वक्त हमें इत्धाद की जरूरत है, अलमा एकबाल फरमाते हैं, उन्फयत एक है इस कौम की, नुकसान भी एक एक ही सब का नभी, दीन भी, इमान भी एक, हरम पाक भी, अल्लाह भी, पुरान भी एक, कुछ बड़ी बात थी होते जो मुसल्मान भी एक फिर कबंदी है कहीं, और कहीं जाते हैं, क्या जमाने में पनपने की यही बाते हैं, इसलिए दोस्तों, मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, एक बात याद रखिए, हमें इस वक्त इत्धाद की जरूरत है, बस, बस और मुझे कुछ नहीं कहना है अगर हमें इस देश का स्वामी बनना है, अगर हमें अपने भाग्ये का फैसला खुद करना है, तो हमें हिंदू बनना होगा हमें एक ऐसी संस्कृति का निर्मान करना पड़ेगा, जैसी मुसल्मानों ने अपने लिए की है उनकी संस्कृति, उनका कल्चर, इस देश का कल्चर नहीं है, अगर वो चाहते हैं कि इस पावन धर्ति का अंश बने, तो उन्हें हमारे संस्कारों को अपनाना चाहिए उन्हें हिंदू नाम रखने चाहिए हिंदू तहवारों को उसी तरह मनाना चाहिए जिस तरह वो अपने तहवार मनाते उन्हें हिंदू धर्म अवतारों का आदर करना चाहिए तभी इस देश में हिंदू-मुस्लिम एकता संभव है और यही महासभा का लक्ष है भाईयों ये कोई सियासी पार्डी पार्डी का जल्सा नहीं है ये एक आम आदमी का जल्सा है जो ये जानना चाहता है कि धर्म और मजभ के नाम पर वोट बांगने वाले ये जमीनदार तालुकेदार और ये सरमायदार उसके नुमाइंदे हैं ये नहीं भाईयों दौलत मंद सिर्फ अपनी दौलत का नुमाइंदा होता है और ये एलेक्षन सिर्फ दौलत मंदों का एलेक्षन है क्योंकि यहां सिर्फ उन्हें वोट देने का हक है जिनके पास कम से कम 10,000 रुपया या उतने ही रखम की कोई जादाद हो अगर यह अवाम का एलेक्शन होता तो यह नवावों, जागिर्दारों और सेठों के साथ साथ लड़न, घसीटा और जुमन को भी वोट देने का उतना ही एक होता जिनके पास भूक और उम्मीद के सिवा कुछ नहीं है इसलिए मैं कहता हूँ कि कोई भी बार्डी हो यह सब छोशित वर्क ते खिलाफ छोशन कर रहे हैं, यह लोग हमारे नुमाइंदे नहीं है 1937 के चुनाओ में मुस्लिम लीग बुरी तरह हरी हाला कि कॉंग्रस कई प्रांतों में जीती लेकिन कॉंग्रस ने खास मुस्लिम चुनाओ सीटों पर बहुत कम उम्मीदवार खड़े किये और जहां किये भी वहां आधी से कम जगों पर फत्य हासिल की इसके बाद लीग के सदर मुहम्मद अली जिन्ना ने कॉंग्रस से फिर एक बार समझोता करना चाखा मगर शर्त ये थी कि मुस्लिम लीग को ही हिंदुस्तानी मुस्लमानों का एक मात्र नुमाइंदा सुईकारा जाए जो शर्त कॉंग्रस ने रद कर दी थी इसके बाद जहांसी के एक उपचनाव में लीग ने पहली बार इसलाम खत्रे में है का नारा अपना कर काम्याबी हासल की तो लीग और कॉंग्रस में तनाव बढ़ गया फिर क्या अंग्रेजों की फूट डालकर कमजोर करो वाली नीती जो वो आरलेंड में आजमा चुके थे यहां भी कारगर साबित हुई और देखते देखते मुल्क के बटवारे के लिए मांग बढ़ने लगी 1930 के इंतिखाब में 70 लाख वोटर्स थे जबके इस सेलेक्शन में 3 करोड 60 लाख हिंदुस्तानियों के पास अपनी राय देने का हक था और सारे ब्रिटिश इंडिया से 1585 नमाइंदे चुने जाने थे कांग्रेज ने 1161 जगों के लिए मकाबला किया और 716 सीटे जीत ली 11 में से 6 सूबों में कांग्रेज को अक्सरियत मिली है और 3 ऐसे सूबे हैं जहां कांग्रेज सबसे बड़ी पार्टी यूपी में कांग्रेज को 288 में से 133 जगे मिली है जैसा कि आपको मालूम है कि बेटिश इंडिया में 482 जगे मुसल्मानों के लिए मक्सूस थी उन में से कांग्रेज ने 56 जगों पर अपने उम्मीदबार खड़े किये और 28 सीटें जीत ली इस अलेक्शन में मुसलिम लीग को मसल्म अकसरियत के इलाकों में भी कामेवी हासिल ने ही सरकारी एरान के मताबिक बंगाल में 117 M. जगे थी जिन में से लीग को 38 हासिल हुइ पंजाब में 84 नशिसते मुसल्मानों के लिए मक्सूस थी जिन में से लीग साथ जगों के लिए मकाबला किया और उसके दो उम्मीदवार जीते सिंद में 33 जगों में से सिर्फ तीन लीग के उम्मीदवारों कब्जे में आई है मुस्लिम अक्सरियत के इलाकों में मुसल्मानों के लिए 272 जगें मक्सूस थी जिन में से लीग ने 43 हासिल की है इस तरह लीग का नतीज़ चार आशारिया आठ फीसदी निकलता है 4.8% हिंदू महासभा ने यूपी और पंजाब में अपने बहुत से उम्मीदवार खड़े किये थे मगर एक के सिवा सभी कांग्रेस के मकाबले में हार गए है सूबा सरहद में जो मुस्लिम अक्सरियत का इलाका है कांग्रेस की काम्याबी की खबर में दिए भाईजान अधाब खुश रही है खुश रही है इसान में साम वाले कुम आशान वाले साम आईए कैसे हो मिया वई अल्ला मुबारक करे आओ बेटो शुकरिया बाईजान यह सब बाप की दुआओं का सत्ता है बाईजान अरे मिया क्या जय रहे हो यह तो तुमारी खिदुमात तुमारी अमांदारी और वतन परस्थि का नतीजा है भाई भाई ऑई खुदा और कामियाबीदे ङेमी उन्हे रोकी किसे रोके माजीद मियां जा रहे है दुल्हंन मना रही यह लेकिन मानते ही नहीं और अखुष यह क्या एहमकाना हरकत है समल के बाद सलीम सरा आवे सहारा दीज़ी चलिए भाय जा माजीद राई को आप समझाईये माजीद मैया हाँ माजीद भाईजान, अब आप बीच में न बोले, मैं फैसला कर चुका हूँ, मैं अब यहाँ नहीं रह सकता सियासी हारजीत का घर से क्या तालूख है माजिद भाई? मुझे तो है, और मैं अब ऐसी किसी जगे नहीं रह सकता जहां मुसल्मानों के दुश्मन रहते हो आप तो ऐसा कह रहे हैं जैसे तमाम मुसल्मानों के नुमाइंदे आपी ही हो जी नहीं, मुसल्मानों के नुमाइंदे तो आप जैसे कांग्रिस मुसल्मान है माजिद मिया, माजिद, हमेंसे कोई सारे मुसल्मानों का नुमाइंदा नहीं है, भाई हम तो सेलाब में बेहते हुए उस तिनके की मानिंद हैं इसे खुद अपनी मन्जिल का पता नहीं भाई मेरे उस नफरत औ हिकारत बे इतमादी और फिर्खा परस्ती के सेलाब को उतर तो जाने दो फिर मालूम होगा कि मुसल्मान क्या चाहते हैं मुझे नहीं लगता बागी इसलाब कभी उतरेगा मेरा ख्याल है यही वो पस्मन्जर है जिसमें से चंद साल पहले हिंदुस्तान के बंटवारे की आवाज बुलंद हुई यूं तो उनके कारण थे कई फराहमी सबब भी कई तरह की गलेतियां और हिमाकतें और सबसे बढ़कर अंग्रेजी सरकार की जोड़ तोड़ की नीती लेकिन इन सब की तै में मानसिक पसमन्जर था चंद तारीखी हालात के अलावा जिसकी वजह से हिंदुस्तानी मुसल्मानों के मध्यवर का विकास बहुत देर से हुआ इस अंतराल ने मुसल्मानों में खौफ की कैफियत पैदा कर दी है पाकिस्तान यानि हिंदुस्तान को तक्सीम करने की तजवीज चाहे वो जजबाती हैसियत से कईयों के लिए खास कशिश रखती है इस बिछड़े पन का कोई इलाज नहीं है और ये अंदेशा है कि इस से जागीर दाज तबके की गिरफ्त काफी अरसे तक और मजबूत हो जाएगी और मुसल्मानों की आर्थिक तरक्की में ज्यादा देर लगेगी